अगली खबर का रुख करेंगे। हरियाणा में भारत जोड़ो यात्रा का आज अंतिम दिन है। Ambala के शाहपुर से शुरू हुई ये यात्रा, घनी धुंध के बीच राहुल की पैदल यात्रा जारी है। आज पंजाब में rahul gandhi प्रवेश कर जाएंगे। तो हरियाणा में आज rahul gandhi की भारत जोड़ो यात्रा का पांचवा और अंतिम दिन है, दूसरे चरण का। आज शाम पंजाब में प्रवेश करेगी ये यात्रा और ऐसे में 5 दिन rahul gandhi के हरियाणा में, जहां पर भारत जोड़ो यात्रा को जबरदस्त रिस्पॉन्स मिला है। इससे पहले पहले चरण में भी 3 दिन जब ये यात्रा हरियाणा में थी, उस वक्त भी खासा समर्थन इस यात्रा को मिला था और इस बार दूसरे चरण में भी अच्छा खासा उत्साह Congress पार्टी के कार्यकर्ताओं में देखने को मिला और जो नेता हैं वो भी rahul gandhi के साथ साथ कदम ताल करते हुए नजर आए। और आइए चलते हैं अपने संवाददाता दीपक गौतम के पास, जो भारत जोड़ो यात्रा को लगातार कवर करते चले आ रहे हैं। दीपक, अगर हम पूरे 5 दिन का आकलन करें rahul gandhi की इस यात्रा का, क्योंकि आज समापन हो जाएगा, तो कैसे देखा जाए इस यात्रा को?
देखिए, बिल्कुल आकलन करना होगा हमें, तो आकलन करना पड़ेगा हमें दोनों चरणों को मिलाकर, चूंकि 8 दिन हो गए दोनों चरणों को मिलाकर, पांचवा दिन ये और 3 दिन पहले, इसका मतलब ये कि 8 दिन हरियाणा में यात्रा। आकलन जब इसका किया जाएगा तो पूरी तरह से देखा जाएगा कि एक कोने से लेकर दूसरे कोने तक हरियाणा में क्या स्थिति Congress की नजर आ रही है। इतने दिन पैदल चलने के बाद rahul gandhi हरियाणा में क्या बदल पाए, rahul gandhi की ये जो यात्रा थी इसने कितना लोगों को बेनिफिट दिया है या लोगों से कितना डायरेक्ट कनेक्ट हो पाए हैं। इस बीच में आपको बताऊं कि rahul gandhi ने ट्विटर पर एक शेर लिखा जिसमें उन्होंने लिखा है कि इस टी शर्ट से बस इतना इजहार कर रहा हूं, थोड़ा दर्द आपसे उधार ले रहा हूं। तो साफ तौर पर rahul gandhi चल रहे हैं और चलते चलते लोगों से अपना कनेक्ट करने के लिए ट्विटर का सहारा ले रहे हैं और बाकी चीज़ों का सहारा ले रहे हैं। मेरे साथ कुछ लोग खड़े हैं, पहले इनसे बात करते हैं और उसके बाद फिर मैं आपके सवाल पर आता हूं और फिर बताता हूं कि क्या मिला और क्या नहीं। आप बताओ कि 8 दिन की पूरे हरियाणा में यात्रा, आपको क्या लगता है क्या मिला इससे Congress को?
इससे Congress को कुछ नहीं मिले जी, भारत एक हो गया जी, सब जितने भी एमएलए कार्यकर्ता सब एक हो गए हैं, Congress के कार्यकर्ता है, इससे यही फायदा हुआ जी।
सारे एक हो गए?
हाँ जी, सभी एक हो गए जी, हाँ जी।
सभी एक हो गए। आपको क्या लगता है ऐसा रहेगा आने वाला टाइम, चूंकि आने वाले
आने वाला टाइम Congress की सरकार आएगी जी अब की बार।
इस बात की
वजह जी परेशान बीजेपी ने सभी बंदे से परेशान कट रहे हैं।
बोलते हैं जी, चलान काट देते हैं बगैर सारे पेपर होते हैं भी चलान काट देते हैं जी। तो इससे इसी करके ड्राइवर लोग तो इस से परेशान है, पुलिस से।
पुलिस से परेशान है आप। आप बताइए, आप क्या कहेंगे, आप यात्रा में क्या देख रहे हैं, किस तरह का माहौल?
यात्रा में Congress के साथ नाम के किले गाँव में परेशान हम भी
क्यों परेशान हम भी हो रहे थे इस बात में पीछे, ये करो वो करो ये करो। Congress की सरकार में कुछ नहीं करना पड़ा था, सीधा एक एक पेपर हो रहा था उसमें चल जाता था।
Congress की सरकार आएगी तो चेकिंग नहीं, इसका मतलब
ना कोई चेकिंग नहीं जी, कोई चेकिंग।
नहीं, कोई चेकिंग नहीं जी Congress की सरकार में। हमने 20 साल हो गए जी गाड़ी चलाते, कोई Congress की सरकार में कोई चेकिंग नहीं हुई जी।
चेकिंग तो अपराध रोकने के लिए होती है ना।
चेकिंग होती है ना, पेपर पूरे है तो जाओ भाई साहब।
अच्छा जी, आप बताइए, चलिए चेकिंग के अलावा बात करते हैं, यात्रा में आप जुड़े हैं, किस तरीके का माहौल आपने देखा,
हाँ, अब तो
बहुत अच्छा माहौल है। पहले तो मैं मीडिया का शुक्रिया करता हूँ कि हमारे को जोड़ा आपने, तो बड़ा अच्छा लगा कि हम रैली में आए हुए हैं। तो Congress तो देखो आनी चाहिए, इस बीजेपी ने तो बुरा हाल ठा रखा है।
क्या किया?
क्या किया गया, आप रोड पे चल रहे हो, कागज पूरे हैं, पुलिस वाले भी बेचारे तंग हैं, उनके ऊपर दाब है ऊपर से, भाई करो ये करो।
कागजों का तो बात आपके साथी ने कह दी, इसके अलावा किस तरह क्यों क्या किसको परेशान है आप?
आप ये देख लो, गैस देख लो कितनी महंगाई कर दी। हर बार कोई नेता गुजर जाता है 5-7 रुपए बढ़ा देते हैं। ये ऐसे थोड़ा पब्लिक से निकालते हैं सभी चीज़ें। आप कुछ भी देख लो, मीडिया में कुछ भी लगाओ, अब मीडिया वाले के साथ हम भी, मीडिया वाले हमारे साथ हैं, चल रहे हैं। तो इसीलिए Congress आनी ज़रूरी है।
Congress आनी जरूरी है, ये समर्थक कह रहे हैं। अब मैं आता हूं आपके सवाल पर कि हुआ ये है कि 8 दिनों की यात्रा में सबसे बड़ा फायदा Congress को जो मिलता नजर आया है वो मिलता ये नजर आया है कि Haryana में हम लगातार देख रहे थे कि गुटबाजी बहुत ज्यादा थी, संगठन पिछले 8 सालों से संगठन नाम की चीज नहीं थी। इससे पहले अशोक तंवर, अशोक तंवर के बाद कुमारी शैलजा और अब उदयभान, 2 प्रदेश अध्यक्ष पहले थे, तीसरे प्रदेश अध्यक्ष अब है, लेकिन संगठन के नाम पर कुछ नहीं है Congress के पास। लेकिन Congress दावा इस बात की करती है कि चुनाव आने वाले हैं, इन चुनावों में पूरी तरह से कोशिश ये कि वो जीत पाए, वो सरकार बना पाए, उस तरह की कोशिशें करने की बात होती है। लेकिन बिना संगठन के जीतेंगे कैसे, बिना संगठन के लोगों के बीच में जाएंगे कैसे, तमाम तरह की दिक्कत Haryana Congress की अगर हम बात करें तो नजर आती थी। गुटबाजी जिनमें सबसे बड़ा मुद्दा था। लेकिन अब क्या हुआ, अब हुआ ये कि जब एक बार rahul gandhi सड़कों पर निकले, पब्लिक से कनेक्ट हुए, पब्लिक के साथ मिले तो साफ तौर पर पब्लिक ने उनका समर्थन किया, पब्लिक सड़कों पर उतरी और कार्यकर्ताओं में मोटिवेशन आया है। और ये जो मोटिवेशन है ना, ये बहुत फायदा करने वाला है Congress को, बहुत बेनिफिट।
बिल्कुल दीपक, एक तीर से कई निशाने साधने की कोशिश Congress पार्टी ने की है। वो अपना संगठन मजबूत करना हो, Congress पार्टी में नई जान फूंकनी हो, कार्यकर्ताओं में नई जान फूंकनी हो, rahul gandhi की छवि को बदलना हो, ऐसी तमाम चीजें हैं जो Congress पार्टी के लिए बहुत जरूरी थी। और शायद ये जो पदयात्रा है इसने चौतरफा काम rahul gandhi के लिए किया है या कर रही है। लेकिन बड़ा चैलेंज ये है, बड़ी चुनौती ये है कि ये जो एक मोमेंटम बना है आज की तारीख में, इसको 2024 तक या आगे तक किस तरह से Congress पार्टी या rahul gandhi कायम रख पाते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, सबसे इंपॉर्टेंट बात यही होगी कि जो मोमेंटम बना है इस मोमेंटम को कायम कैसे रखा जाएगा, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, rahul gandhi Haryana से आज निकल गए, Haryana में आज अंतिम दिन, लेकिन अब ये जो नेता हैं ये गुटबाजी, अब देखना ये बड़ा दिलचस्प होगा कि ये गुटबाजी क्या वास्तव में खत्म हो गई है, गुटबाजी आने वाले टाइम में बढ़ेगी। ये सबसे बड़ा सवाल है जो आम जनता के मन में है, क्योंकि आम जनता साफ तौर पर ये कहती है कि जब ये लोग आपस में एक दूसरे के साथ नहीं हो सकते तो काम कैसे चलेगा। लेकिन ये बात पक्की है कि rahul gandhi की यात्रा आने के बाद तमाम Congress के लीडर्स इस यात्रा में शामिल होते हुए नजर आए, एक मंच के नीचे शामिल नजर आए, rahul gandhi की यात्रा में नजर आए और पूरी तरह से तमाम लीडर, कुमारी शैलजा की बात करें, भूपेंद्र सिंह हुड्डा की बात करें, दीपेंद्र सिंह हुड्डा की बात करें, कुलदीप शर्मा की बात करें, उदयभान की बात करें, ये तमाम लीडर जो हैं ये चलते हुए नजर आए, यात्रा में पूरी तरह से जुड़ते हुए नजर आए। एक यात्रा में जो खबर आई वो बुरी खबर ये आई कि किरण चौधरी शामिल होने के लिए पहुंची यात्रा में, किरण चौधरी घायल हो गई, उनका अस्पताल में इलाज चल रहा है, तो इस समय वो स्वास्थ्य लाभ ले रही हैं। तो अब इस मोमेंटम को बनाए रखने की कोशिश हो रही है और इस बात को rahul gandhi भी समझते हैं और इसीलिए अब जो प्लानिंग की गई है वो प्लानिंग ये की गई है कि इसके बाद हाथ से हाथ जोड़ो यात्रा शुरू होगी 26 जनवरी से। rahul gandhi ने इसका ऐलान कर दिया है कि अभी ये यात्रा, इसके बाद हाथ से हाथ जोड़ो यात्रा, और 2024 तक ये मोमेंटम बनाए रखने के लिए, लोगों के बीच में Congress की उपस्थिति दिखाने के लिए तमाम तरह की बातें rahul gandhi के दिमाग में है। rahul gandhi ने साफ तौर पर प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह दिया है कि अभी ये भारत जोड़ो यात्रा है, भारत जोड़ो के बाद हाथ से हाथ जोड़ो यात्रा, और इसके बाद आप देखते जाइए कि 2024 तक और उसके आगे तक बहुत सारी यात्राएं होनी है। तो कोशिश Congress की तरफ से पूरी तरह से ये कि जो चिंतन हुआ था Congress में, जिस तरह की प्लानिंग बनाई गई, तो Congress की पूरी कोशिश ये कि जनता के बीच में रहा जाए, जनता के लोगों से बात की जाए और जनता को ये एहसास।
ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल, और बहुत जरूरी होगा दीपक Congress पार्टी के लिए कि एक जो शुरुआत उन्होंने की है अपने रिवाइवल की, इस मोमेंटम को आगे तक वो कायम रखें। बहुत धन्यवाद आपका फिलहाल हमारे साथ जुड़ने के लिए। आगे भी हम आपके पास आते रहेंगे।